फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के मार्केट अपडेट सेशन में आपका स्वागत है। आज Sensex और Nifty की शुरुआत सपाट रही, हालांकि शुरुआत में small and medium shares में कुछ खरीदारी देखने को मिली। इसके बाद कारोबार के एंड में दिन की सारी बढ़त गंवाकर Sensex-Nifty आज लाल निशान पर बंद हुए हैं। कारोबार के अंत में Sensex 52 पॉइंट्स गिरकर 38,365 पर बंद हुआ, वहीं Nifty 38 पॉइंट्स गिरकर 11,317 के लेवल पर बंद हुआ है। आज मेटल, ऑटो और फार्मा शेयर्स पर बाजार का सबसे ज्यादा प्रेशर रहा। आज ऑरबिंदो फार्मा को हार्ट की दवा मिलरीनोन लैक्टेट के लिए यूएस एफडीए से परमिशन मिल गई है। सूर्य रोशनी को गैस पाइप सप्लाई के लिए 290 करोड़ का ऑर्डर मिला है। आज ऑफर फॉर सेल खुलने के बाद भारत डायनामिक्स 14% से ज्यादा टूटा है। आपको बता दें कि इसमें सरकार 15% तक हिस्सेदारी बेचने वाली है। बैंक Nifty 201 पॉइंट्स गिरकर 22,744 पर बंद हुआ है। मिड कैप 240 पॉइंट्स गिरकर 16,540 पर बंद हुआ है। Sensex के 30 में से 22 शेयर्स में सेल ऑफ रहा, वहीं Nifty के 50 में से 39 शेयर्स में सेल ऑफ हुआ। बैंक Nifty के 12 में से 11 शेयर्स में सेलिंग देखने को मिली। Top gainers and losers, Nifty में टॉप गेनर्स की बात करें तो बीपीसीएल में 2.97%, एचसीएल टेक में 2.41% और इन्फोसिस में 1.54% की बढ़त हुई। अगर बात करें Nifty में टॉप लूजर्स की तो इसमें भारती इंफ्राटेल में 7.79%, टाटा मोटर्स में 4.75% और जी एंटरटेनमेंट में 4.55% की गिरावट हुई। अगर बात करें Sensex में टॉप गेनर्स की तो एचसीएल टेक में 2.26%, इन्फोसिस में 1.67% और रिलायंस में 1.18% की बढ़त हुई। Sensex टॉप लूजर्स में टाटा स्टील में 4.13%, भारती एयरटेल में 3.36% और एक्सिस बैंक में 3.13% की गिरावट हुई। यहाँ पर हमारा मार्केट अपडेट सेशन समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू।